Hello friends, welcome to Ajeet study centre. तो आज के इस वीडियो में हम लोग division यानी कि भाग के प्रश्न को सोल्व करने के लिए सीखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो देखिए, यहाँ पर आपको एक भाग का सवाल दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए क्या है कि यहाँ पर छियासी हज़ार पाँच सौ चौरासी को बारह से भाग देना है। तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि यहाँ पर हम लोग लिखेंगे बारह और फिर बारह को लिख करके इस तरह से करना होगा और फिर यहाँ पर जो दिया हुआ है छियासी हज़ार पाँच सौ चौरासी, इसको हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से कर देना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए ये बारह है, यानी कि बारह जो है वो दो संख्याओं से मिलकर बना है, तो यहाँ पर दो डिजिट है। तो बारह से जब हम भाग देंगे तो हमेशा इसमें दो डिजिट में भाग देंगे, यानी कि बारह से भाग देंगे हम छियासी में। तो भाग का नियम ये है कि हमको यहाँ पर छियासी के बराबर या तो छियासी के आसपास लाना है, छियासी से बड़ा संख्या हमें नहीं लाना है, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा। तो इसके लिए आपको बारह का पहाड़ा याद होना चाहिए। तो देखिए बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, बारह पच्चे साठ, बारह छके बहत्तर और बारह सत्ते चौरासी और बारह अठी छियानवे। अगर हम आठ बार में देते हैं तो ये हो जाता है छियानवे, जो कि छियासी से बड़ी संख्या है। इसीलिए हम आठ बार में न दे करके सात बार में यहाँ पर हम भाग लगाएंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे सात। तो बारह सते क्या होता है, चौरासी, तो यहाँ लिख दिए चौरासी। उसके बाद क्या करेंगे कि इसको घटाएंगे। तो देखिए छियासी में जब चौरासी को घटाएंगे तो कितना होगा, छः में चार दो हो गया, तो यहाँ दो लिख दिए। और फिर आठ में आठ को जब हम घटाएंगे तो ये कट जाएगा, यानी कि जीरो बचेगा। उसके बाद नियम क्या है, तो एक एक डिजिट करके हमें उतारना पड़ता है। तो देखिए छियासी का काम हमारा हो चुका है। उसके बाद कौन सा डिजिट है, तो यहाँ पर है पाँच, तो यहाँ पर हम उतार दिए पाँच। फिर से वही काम करना है, बारह के पहाड़ा में हमको पच्चीस से बड़ा नहीं लेना है, पच्चीस के बराबर हो जाए या तो पच्चीस के आसपास होना चाहिए, पच्चीस से छोटा होना चाहिए। तो देखिए बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस और बारह तिया छत्तीस। अगर हम तीन बार में देते हैं तो छत्तीस होता है, जो कि पच्चीस से बड़ी संख्या है, तो इसीलिए हम देंगे दो बार में। तो इस तरह से बारह दूना चौबीस, तो फिर घटा देंगे। फिर यहाँ देखिए पाँच में चार घटाएंगे तो एक बचेगा और फिर दो में दो घटा देंगे तो ये जीरो यानी कि कट जाएगा। फिर देखिए ये पाँच तक हो चुका है, फिर यहाँ पर उतारेंगे आठ को। चलिए यहाँ पर उतार दिए आठ। अब यहाँ पर बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, यानी कि अगर दो बार में देते हैं तो चौबीस हो जाता है, जो कि अठारह से बड़ी संख्या है, तो इसीलिए हम यहाँ पर देंगे बारह एकम बारह।
तो यहाँ पर लिख दिए बारह। अब क्या काम करना है तो घटा देना है। तो जब यहाँ पर आठ में दो को घटाएंगे तो ये हो जाएगा छः, और फिर एक में एक घटाएंगे तो जीरो बचेगा, यानी कि कट जाएगा। अब यहाँ देखिए आठ हो गया है, तो फिर क्या है, लास्ट डिजिट चार है, तो यहाँ उतार दिए चार को। अब देखिए बारह का पहाड़ा पढ़िए, चौंसठ के करीब होना चाहिए, यानी कि आसपास होना चाहिए, चौंसठ के बराबर हो जाए या तो उसके आसपास रखिए, चौंसठ के ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो देखिए बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, बारह पच्चीस साठ और बारह छः के बहत्तर। अगर हम छः बार में भाग लगाते हैं तो बहत्तर हो जाता है, जो कि चौंसठ से बड़ी संख्या है। तो इसीलिए क्या करेंगे कि बारह पच्चीस साठ यानी कि पाँच बार में भाग देंगे, तो बारह पच्चीस साठ हो गया। अब इसको घटा दीजिए, देखिए चार में जीरो घटाएंगे तो ये हो गया चार, और फिर छः में छः घटाएंगे तो ये जीरो, यानी कि ये कट गया। तो इस तरह से जब हम बारह से भाग दिए छियासी हज़ार पाँच सौ चौरासी में, तो सात हज़ार दो सौ पंद्रह ये आ गया हमारा भागफल। इसको हम लोग कहते हैं भागफल, और ये जो है उसको कहते हैं शेषफल। चलिए यहाँ पर लिख देते हैं, ये है सात हज़ार दो सौ पंद्रह, ये है भागफल, और ये जो चार आया यहाँ पर ये क्या है, शेषफल। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको ये भाग के प्रश्न को सोल्व करना अच्छे से समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी Subscribe करें। धन्यवाद।